The position of a body moving along x-axis as a function of time is given as x equals to t square minus 2t meter, the distance traveled by the body in first two seconds. इस क्वेश्चन को करने के लिए दो तीन स्टेप्स हैं, वो हमेशा याद रखने हैं। पहला स्टेप ये फाइंड करो कि पार्टिकल की पोजीशन क्या है। तो particle t equals to zero पे कहाँ है, तो इक्वेशन में t इक्वल्स टू ज़ीरो रखो, देखो x क्या आता है। तो t इक्वल्स टू ज़ीरो रखूँगा तो x इक्वल्स टू ज़ीरो आ जाएगा, तो मतलब यहाँ से कहानी शुरू हो रही है। दूसरा स्टेप, <clears throat> दूसरे स्टेप में आप क्या करो, इसको डिफ्रेंशिएट करो, इसको डिफ्रेंशिएट करके आ जाएगी अपने पास वेलोसिटी। तो t square minus two t को डिफ्रेंशिएट करेंगे, आ जाएगा टू टी माइनस टू। अब जो वेलोसिटी आई है ना, अब ये चेक करो कि वेलोसिटी कहाँ जीरो हो रही है, ठीक है। <clears throat> पहले ये चेक करा कि शुरू कहाँ से हो रहा है, फिर वेलोसिटी निकाल के वेलोसिटी जीरो कहाँ हो रही है ये चेक करना है आपको, समझे बात को। तो t इक्वल्स टू ये वेलोसिटी को जीरो करनी है, ये हमने वेलोसिटी जीरो करी, ये आ गया हमारे पास t इक्वल्स टू वन। देखो टू टी माइनस टू है ना, इसको जीरो कर दिया तो t बराबर क्या आ जाएगा, वन सेकेंड आ जाएगा, सीधा सीधा, कोई दिक्कत नहीं है। टू चला जाएगा राइट में तो t equals to one second आ गया, यानी कि एक सेकेंड बाद वेलोसिटी जीरो हो जाती है। अब एक सेकेंड बाद पहुंचा कहाँ, तो वन सेकेंड यहाँ पे वापस डाल, डालो पोजीशन की जगह, तो x इक्वल्स टू क्या आता है, देखो at at t equals to one डालो, यहाँ पे वन डालने पे आएगा माइनस वन, यानी कि इधर उल्टी डायरेक्शन में चल रहा है वो, और यहाँ पहुँच के उसकी वेलोसिटी क्या हो रही है, ज़ीरो हो रही है, इधर वेलोसिटी ज़ीरो हो गई माइनस वन पे। <clears throat> डियर स्टूडेंट्स, जहाँ पे वेलोसिटी ज़ीरो होगी, ध्यान ध्यान से सुनो, जहाँ पे वेलोसिटी ज़ीरो होगी पार्टिकल उस पॉइंट के अबाउट घूम रहा है, क्योंकि चलना तो है ही उसने, समझ में आ रही है बात, रुक तो रहा नहीं है वो, तो चलना तो है ही उसने, तो कंटिन्यूसली चलता रहेगा वो, क्योंकि x इक्वल्स टू वन डालूंगा तो यहाँ पे पहुँच गया, x इक्वल्स टू टू डालूंगा तो कहीं और पहुँचेगा, तो x इक्वल्स टू टू डालता हूँ तो टू सेकेंड्स पे कहाँ आ जाएगा, देख लो, यहाँ पे टू डालो आप, फोर स्क्वायर माइनस फोर, वापस से जीरो पे आ गया, तो चल रहा है ना वो, रुक तो रहा नहीं है। <clears throat> बस वन पे आने के बाद जब वो रुका, तो रुकने का ये मतलब है, और रुकने के बाद वो यहाँ पे आ गया वापस, तो मतलब यहाँ पे आने के बाद वो गोल घूम रहा है, यू टर्न ले रहा है। तो जहाँ पे वेलोसिटी जीरो होगी वहाँ पे पार्टिकल या बॉडी यू टर्न लेगी। तो यहाँ से शुरू करा x इक्वल्स टू ज़ीरो पे, t इक्वल्स टू ज़ीरो पे, फिर x इक्वल्स टू वन पे यहाँ पे पहुँचा माइनस वन पे, और यहाँ पे वेलोसिटी जीरो हो गई। वेलोसिटी जीरो होने का मतलब घूम रहा है, फिर घूम के x equals to two seconds पे कहाँ पहुँचा, ये हमने चेक कर लिया, x equals to two seconds पे वापस से x इक्वल्स टू ज़ीरो पे आ गया, ये उसकी पोजीशन है। अब क्वेश्चन बोल रहा है कि डिस्टेंस बताओ कितना चला।
अब डिस्टेंस की आपको डेफिनेशन मालूम है। डिस्टेंस की डेफिनेशन, डेफिनेशन होती है actual path travelled by the body, actual path travelled by the body, कि बॉडी ने कितना एक्चुअल पाथ चला है। तो एक मीटर इधर, एक मीटर इधर, दो मीटर चला है। अगर डिस्प्लेसमेंट पूछता बेटा तो यहाँ पे आंसर क्या होता, ज़ीरो हो जाता। ठीक है, क्वेश्चन समझ में आया? लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.